hey guys what's up कैसे हैं आप सब सब चंगा सब बढ़ियां एक्जाम आपके अच्छे जा रहे हैं सबसे पहले आप सभी का स्वागत है इंडिया के लाज़ेस्ट लर्निंग प्रेटफॉर्म पे जिसका नाम है अनकेडमी मैं हूं आपका होस्ट आपका कोच आपका फ्रेंड धीरेन ल अच्छेटरपाल मोर्दन प्लस शेक्सियर्स का मुझे टीचिंग एक्सपीरेंस है मैंने अपना पोस्ट गजवेशन के में स्टी में कर रखा है यह एप हम से कनेक्ट हो सकते हैं हमारी अनकेडमी लर्निंग एप को डाउनलोड करके फटा-फट से हमारी इस एप को डाउन कनेक्ट होने के क्या आपको फाइदे मिलेंगे तो दोस्त बहुत सारे फाइदे हैं हमसे कनेक्ट होने के उनमें से कुछ फाइदे में आपको बताता हूं सबसे पहला फाइदा है या डेली लाइफ क्लासेश जो कि आपको हमारे साथ लाइफ कनेक्ट होने का मौका देता है जहां पर आप हमसे direct engage करते हो वहां पर आपके मन में जो भी जैसे भी बिंदासों के doubts होते हैं आप पूछते हो ठीक है इसके अलावा हम questions answers में polling करवाते हैं और polling के दौरान हमको यह पता चल जाता है कि कितने बच्चों ने सवाल को सही किया है और कितने बच्चों सवाल को रॉंग किया है चीक है नेक्स जार लाइफ टेस्ट इन क्विस आप सिर्फ पढ़ाई करते रहोगे तो शायद आपका कुछ नहीं होगा पढ़ाई के साथ-साथ यह भी जरूरी है कि आपने जो पढ़ा है उसमें कहीं mistake तो नहीं है उसमें कुछ correction तो नहीं है और होता क्या है हम पढ़ते कुछ और हैं और कभी-कभी कोशन कुछ और अंगल से पूछता है ठीक है तो यह सारी चीजों का जो analysis है इस सारी चीजों को जो experience है यह आपको mock test दे के मिलेगा ठीक है इसके अलावा कभी-कभी क्या होता है दोस्त एक सवाल है और एक सवाल मुझे करना है मुझे पता है कि वह सवाल एक मिनिट का है लेकिन मैंने उसमें पांच मिनिट लगा दिये for example तो उस case में वह सवाल होना या ना होना almost बराबर है क्योंकि time management का बहुत बड़ा रोल होता है जब आप एक्जाम में बैठते हो तो ठीक है questions की selection बहुत जरूरी है मैंने बहुत बच्चों को देखा है बहुत आरे बच्चों को देखा है कि physics chemistry कर रहा है विचारे मैच आते आते छोड़ देते हैं the reason behind कि पस time नहीं बचता जबकि ऐसे भी उनके दिमाग में स तो आपको मेरे साब से regular basis पे mock test and quiz देना चाहिए और इस चीज का फाइदा आपको तभी बिलेगा जब आप हमारे app को download करोगे हम से connect होगे तो हमसे जब भी connect होगे आपको बहुत सारी mock test देने का फाइदा मिलेगा और अपनी performance में अप इसको growth लाना है यह आपका काम है ठीक है तो फड़ा फट से हमारे जब एप को download करेंगे तो वहां पर मॉक टेस्ट की शीरीज में जाईएगा अब वहां को आपको अच्छे अच्छे मॉक देखने को मिलेंगे ठीक है इससे क्या होता है कि आपका एक topic दूसरे topic से class नहीं करेगा एक subject दूसरे topic से class नहीं करेगा और fix schedule में सब कुछ चलता जला जाएगा is should का होना बहुत ज्याधा जरूरी है क्योंगी एर coach अगर हम जल्दी खतम करते हैं तो भी ना-इंसाफि है और देर से खतम करते हैं तो भी ना-साफिए ढोनों में लाउस है स्टूस है फिक्स डूसरी बनाना पढ़ता है कि हाय इतनी classes टोपक में बच्चे के साथ इंट्रेक करते हो लगेंगी तो अगर आप शीडूल में रहोगे आप एक स्ट्रक्चर्ड मैंनर में रहोगे तो आपका हमेशा एक फिक्स टाइम पे कोर्स खतम होगा और आपको रिवीजन करने का मौका मिलेगा आप पढ़तों लेते हो लेकिन अगर आप एड़ एंड अफ टाइम रिवाइज नहीं करोगे तो यह सब कुछ वेस्ट है ठीक है इसलिए अपने आपको एक स्ट्रक्चर्ड वे में एक स्ट्रूल वे में बनाना बहुत जिरूरी है और इस काम सबसे खासा ध्यान रगते हैं सबसे अच्छी चीज में लगती है मेरा अपना अपूइन इसको लेके अनुरी डेक्सिस का है सबसे पहली खासे यह है कि अगर आप किसी रीजन से आप हमारी लाइफ क्लास मिस्ट कर जाते हो तो आप हमारी रिकॉर्ड क्लास को भी देख सकते हो इसके अलावा इसके पढ़ा रहे हैं तो हर एक अपने यूनिक है और आपको हर फेकल्टी से पढ़ने का मौका मिलेगा आप चाहो तो के मेस्ट्री दो से पढ़ो फिजिक्स दस से पढ़ो यह तुमारी मर्जी है तुमारे उपर है तो इससे बड़ी बात नहीं हो सकती यार कि आपको इतनी सार है फेकल्टी मिल रहे हैं एक ही सब्जेक के लिए और सब अपने आप में मास्टर मतलब कह सकते हो कि एक टर्म हम लोग यूज करते हैं कोटा फेक्ट्री तो पूरे-पूरे एक से एक फेकल्टी इंडिया के हम से कानेटिट हैंस्टाइन और वह आपके पीछे आपके एक ही से दो फेकल्टी आपको मिलता पढ़ाने को यहां पर यार दद्दस फेकल्टी सा पढ़ रहे हो तो मतलब इससे बड़ी कोई बात नहीं है ठीक है और इन सारे बेनेफिट्स का फाइदा उठाने के लिए हमारी बहुत ही एकनॉमिकल और बहुत ही एफ़डबल फीज है दो है मेरा कोड़ धीरें देज दी एचाई यारें मैंडियर आफ्टर दिस कोड़ जो आपको अमाउंट हो जाएगा वह जाएगा 34650 अब 34650 रूपीज अनली पे करके आपको इतने सारे बेनेफिट्स मिल रहे हैं तो मुझे लगता है कि यार इससे कोई बड़ी बात हो नही को मिल रहे हैं यार बहुत बहुत इकनोमिकल है यह ठीक है इसके अलावा दोस्त अगर आप क्लास 11 पे हो तो आप से रिक्वेस्ट है कि आप जो है मेरा 12 मंद की जगे हमारा 24 मंद का प्लाइन लो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं क्योंकि लंबी जरनी होगी ज्यादा समय मिले करने में ठीक है और इसको लेने के लिए हमारी जो फीस है वह 56,000 इसमें भी बच्चे आपको हम 10% का इंस्टेंट डिसकाउंट डेते हैं अगें वा यूजिंग मैं कोड धीरेन याचाई रियन आप इस कोड को जैसे यूज करोगे तो आपका इमांट 56,000 से होके करमनर हो ज अब लिए अन दबेस आप 6 मन 1224 मन्त इस एमांट पर मैं देखता हूं तो जो पर मंत की जो इमाई आ रही है वह आरे है अब दोस्त एक्किस और पर आपकी पर मंत की इमाई है तीन सब्जेक्ट है तो आल्मोस आ रहा है आपका 700 पर सब्जेक्ट अब 700 पर सब्जेक्ट तो सोचो यार इससे सस्ता क्या होगा हमारा हमेशा मोटिव रहता है कि हम क्वालिटी और क्वांटिटी पर जादा वग करें ठीक है हम कम से कम फीज लेके इंडिया के जितने मैक्समुम बच्चों को हम पढ़ा सकते हैं वह अपना फर्ज पूरा करती है हमारी टीम ठीक है 700 रुपीज माइडियर कुछ भी नहीं है अगर आप सोच हो तो ठीक है मैडियर आप मुझे सोच रहे हो कि सर मुझे वन मन्त और थ्री मन्त और सिक्स मन्त के लिए क्यों माना कर रहे हैं तो अभी मैंने आपसे कहा कि आपको हर एक चीज शेडियूल में होनी चाहिए मेरा यह प्लस चेप्टर्स है अपने पास अब यार इस 90 प्लस चेप्टर को तुम वाकई क्या तीन महीने और छे महीने की उस डेफ्स में खदम कर पाओगे जो जरुबत है आंसर इस मेरे ख्याल से इसा नहीं पॉसिबल है यार प्रेटिकल पॉसिबल नहीं है हां एक बार आप 12 मंत ले सोच सकते हो वन यह का प्लान है और टू यह का प्लान तो और अच्छा है ज्यादा टाइम मिल जाएगा आपको लेकिन आप वन मन्त त्री मन्त और शिक्स मन्त में PCM के 90 प्लस चेप्टर्स को आप खटम कर जाओगे और वो डेफ्ट जो जेई मांगता है शायद नहीं है ठीक है तो मेरे बात पर थोड़ा जोड़ देना कि मैं क्यों आपको 12 मंत और 24 मंत ले कह रहा हूं ठीक मैंडेट ये कुछ क्लास की Glen 기q यां है मैं मेरी रोज एक वाई-क्यू सिरीज सलती है और मॉक टेस सीरीरी सलती है इसके अलावा मैंने लाइन इसके अलावा मैंने बूम-बूम शरीज शूग कर रखी है बहुत सारी शिरीज मेरे पास हैं आप जब आप एप को डॉनलोड करेंगे तो वहां पर आप मेरा नाम सर्च करिएगा मेरे नाम सर्च करिएगा जो जो मेरी क्लास होती जाती है वो आपको आती चली जाएंगी ठीक है ओके रात के 9 बजे मिलेंगे इस classes के लिए ठीक है इसके लावा कभी-कभी morning दे भी class होती ही जो mock test के नाम पे होती है ठीक है तो आप मुझे connect हो सकते हैं और वहाँ पर बहुत मज़ा आता है जहां पर हम life pools करते हैं बच्चे बिंदा सोके doubt पूछते discussion होता है ठीक है चल कर रखी है इस सीरीज का नाम रखा है मैंने most expected topic और इस सीरीज में मैं सबसे important topics कुछ questions कुछ topics को पढ़ाता हूं उससे related questions हो सकते हैं मैं वह कराता हूं ठीक है इस सीरीज के दौरान मैंने बच्चे reaction mechanism शुरू कर रखा है और आज reaction mechanism का part 19 launch होगा it means यार पार्ट 1 से लेकर दोस पार्ट 18 तक मैं पढ़ा चुका हूं तो आपसे request है प्लीज जो बच्चे इसको regular देख रहें उसको regular देखते रहें relate करते रहेंगे तभी आपको समझ में आएगा क्योंकि यार chemistry अपने आप में इंटर रेलेशन सब्जेक्ट है एक topic topics related होता है अभी आप फील ले पाते हो क कि हाँ यार chemistry पढ़ रहे हो ठीक है दोस्त है चलो आज की जो मेरा टार्गेट है जो मैं पूरा करूंगा आज की टार्गेट में वह मेरा है कि मैं आज पढ़ा हूं आपको elimination reaction with respect of conjugate base इसको में लोग शॉर्टकट में even CB के नाम से जानते हैं और दूसरा जो मेरा टार्गेट है वह है comparison कराऊं substitution reaction और elimination reaction में मैं आपको बताना चाहता हूं कि यार कैसे एक nucleophile को पता चलता है कि हाँ भाया तुझे as a base का काम करना है और तुझे nucleophile का काम करना है कहां पर तुझे कैसे attack करना है क्या तरी conditions होंगी यह सारी बातों का ख्याल है और यह हम इसके अंदर देखेंगे तो आज के हमारे दो टॉपिक्स खतम होने वाले हैं even CB बहुत चोटा टॉपिक है ठीक है उसके बाद आपन लोग comparison शुरू करेंगे ठीक है तो चलिए शुरू करते है even CB नाम से पकड़िएगा इसको even और CB लिगा जाए तो even में क्या ह कर रहा है यह आपका elimination कर रहा है जो वन है वह आपको यूनी molecular के बारे में बताता है मतलब यह reaction मूली यूनी molecular reaction है यूनी molecular reaction है ठीक है CB क्या होता है और CB एक नहीं चीजी है यहाँ पर यार इसको बोलते है conjugate base conjugate base elimination की बैने चार type बताए है even बताया है even बताया है इटू बताया है इई आई बताया है और चौता बताने जा रहा हूं even CB जिन्होंने even combination respect of conjugate base मतलब conjugate base के respect में elmination होती है तो आईए पहले इसकी basic कुछ condition समझते है कि कैसे हम पहचानेंगे कि यहां यहां पे तो even CB लग रही है ठीक है और उसका क्या applications है पूरी हमारी chemistry में वो भी दच करेंगे तो ठीक है तो आईए सबसे पहले डालते है conditions for even CB और इन conditions की depth लेते हैं सबसे पहली condition है even CB की की even CB जो है वो आपकी poor living group के साथ होती है जब आपके living group poor होते हैं तब आपके साथ होती है तो आप बोलोगे sir poor living group तो hoffman भी होते थे no doubt यार ठीक है तो देखो अब आप compare कर पा रहे हो कि hoffman sir e2 से होता है यह even CB से होता है तो even CB में आपको poor living group मिलेगा और hoffman भी मिलेगा poor living group ठीक है इसकी अलावा एक जो सबसे अलग खासियत है यहाँ पे नाम लिखाया है conjugate base तो याद रखिएगा यहाँ पे बीटा position पे electron withdrawing group present होता है क्या present होता है electron withdrawing group is present at the बीटा position ठीक है बीटा position पे आपको विड्रों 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 ग्रूइंग ग्रूप मिलेगा देखने को और इस वजए से यह reaction elimination with respect of conjugate base मारी जाती है तीसरा यह reaction हमारी high temperature पे होती है अमुमन सारी ही elimination reaction high temperature पे होने लगती है तो आपको पता है चल रहा है poor living group दिख रहा है बीटा position पे electron withdrawing दिख रहा है यह सबसे बड़ी की है अगर आपको में पहचानना हो तो बीटा position पे electron withdrawing group देखेंगे आप ठीक है बाकि यह तो यह मैंने बताया कि हाँ यह यह यूनी molecular reaction है ठीक है यह यूनी molecular reaction है ठीक है में आप अगर लीविंग ग्रूप से पहचान जाओ तो बहुत बढ़िया में इंपोर्टेंट है अगर आप पोजीश बीटा बीटा पोजीशन पे इलेक्ट्रों ग्रूप लगाओ वहां से पहचाओ जाओ तो और बढ़िया अधर्वाइस हाई टेम्टेटर से भी इसको पहचानते हैं लग बग लेकिन सब में होता है दोस्त मैं नहीं कहूंगा कि सिर्फ हाइट अब इस पहचान हो ठीक है यह में से लिखा है एन अलमिनेशन रीक्षिन हैपन्स वेनक कंपाउंड बेरिंग पूर लिविंग रूप एंड एन एसडिक हाइडरोजन इस टीटिट इन विद बेस मतलब यहां पे अपन लोग बात वही है एक एलेक्ट्रों विड्राइं ग्रूप होगा उसके साथ लगा हुआ ह दिखाते हैं कि अद्रोजन भी धुड्राइन ड्रूब लगा जीते हैं यहां पर लगा तो कुछ यहां पर कुछ नहीं यहां पे लेगा है है तो यह तुमारी बहूर्य बूज पोभी श॥न है जान स्कूत ही उसको लीड्ра लेलो प्लीज जिसका बिर लगा है इनौ इसको अब आप क्या करने वाले हो आपको पता है कि एलेक्ट्रों विड्राइंग ग्रूप लगा है तो इसके खिचाओ से यहां खिचाओ आएगा और यहां पर कौन तर चार्ज डेवलेप होगा जो कि होगा पार्शली पॉस्टिफ चार्ज होगा यह नहीं होगा दिल से सोचो होगा मतलब नेचर में क्या है Hungary चिर आफ चुकर चुकि वह रमें ऐसी डिक है इस वज़े से अगर मीरे पास कोई बेस है तो मैं बेज का interaction दिखा सकता हूं उस पर मैं इस पर बेस का इंटरेक्शन दिखा सकता हूं बेस इसको आकर इंट्रेक्ष कर सकता है तो यहां पर ऐसा ही कुछ होता है कि आपके सामने के लेक्टॉन विड्राइंग रुप होगा और उसका जो हाइड्रोजन होगा उसका जो प्रोटॉन और और इसके बाद आप इसमें टालोगे इसको प्ढीर अन्हीं कराओगे तो यह याद रहेगी बात और यह step यह step मेरे बच्चे fast step होता है ठीक है यह step बच्चे fast होता है क्यों क्यों कि यहाँ पर at the end चुकि electron withdrawing group लगा है तो तुम्हें पता है ये बात कि एक acid तभी stable और strong acid माना जाता है जब उसका conjugate base stable हो definition वह बावर बोलते हैं an acid an acid set to be set to be stronger acid when its conjugate base is stable when its conjugate base is stable अगर आपका conjugate base stable है तो तभी वही असे आपका कि यहां पर जो हमने इसको बाहर निकाला मतलब पहले मैंने ऐसे किया था और यहां पर जब मैंने इसको बाहर निकाला यहां पर कोई लेकिन आपको मजबूर ही इस लिविंग ग्रूप को बाहर करना है ठीक है तो अभी लिविंग ग्रूप बाहर कैसे हो तो आप क्या करते हो यह जो नेगेटिव चार्ज है यह अपना इलेक्ट्रोनिक रिपलजन अपने एलेक्ट्रोन क्लाउड इस पिश इस और्बिटल में इस वज़े से यह बांड ब्रेक होता है नहीं तो लिविंग ग्रूप बोलता भी या मैं तो नहीं निकलने वाला तो लिविंग ग्रूप को जब अधक्ति धक्का दिया जा रहा है तू बाहर निकल जा और तेरे को बाहर तभी निकाल पाएंगे जब वहां पर तगड़ी elektron density पटा कर पाएंगे elektron density कब पड़ा कर पाएंगे जब यहां पर कुंद से चाट आजाए करवार पर नेगेटिव आ जाए और यह step यह step आपका क्या होता होता है पहला-वाला step Past था इसमें याद रखेगा यह step आपका slow होता है और final इसके बाद आपका कुल एक एक तो आप इसको दो step में कराते हो पहला step आप इसको fast लेते हो और दूसरा step आप slow लेते हो हमोमन most of the reaction में उल्टा होता था पहला reaction slow होता था दूसरा reaction fast होता था हमोमन 95% reaction हमने ऐसी देखी हैं इसलिए even CB जो reaction है रही औप रही और होती है आपको हड़ जगे एंजी भी दिखाई देगी ऐसे नहीं है तो चुकि इसकी कुछ consequences ही ऐसे हैं कि पहले आप इसमें से मतलब बे हड़न निकालते और negative लाते उसके बाद आप attack कराते हो मतलब उसके बाद बहुत जादा crowding की वज़े से धक्का पढ़ता और धक्के पढ़ने की वज़े से बाहर निकलता है तो यह थोड़ा सा अलग ही type का reaction है यार इसमें पहला step fast होगा दूसरा step slow होगा मतलब पहला step का peak low होगा और दूसरे step का peak high होगा थोड़ा अलग है कि नहीं है थोड़ा अलग है कि नहीं है अगर मैं इसको देखूं तो यह दो step में बनाओं तो पहला step का peak क्या आएगा low आएगा activity low आएगी और दूसरे वाले एक्स माइनस को लगाओ मन में सवाल यह जरूर आया होगा कि सर आप electron withdrawing ही क्यों लगा रहा है मतलब क्या electron withdrawing के बिना यह reaction नहीं हो सकती क्या तो देखो दोस्त एक बहुत basic सी बात बताना हूं अगर electron withdrawing है तो electron withdrawing की वज़े से ही यहां पर negative चा जा रहा है और इस negative चा जाने की वज़े से electron density बहुत ज्यादा वड़दा रही है इसी वज़े से इसको transfer कर पा रहा है अब थोड़ी दिर के लिए सोच हो थोड़ी दिर के लिए सोच हो आपको पता है कि living group poor है और यहां पर कोई electron drawing रूप नहीं लगा है तो क्या यह बैठे बैठे यह एच प्रस निकल जाएगा क्या यह proton बैठे बैठे एसदिक हो जाएगा answer is नहीं answer is नहीं ठीक है ऐसा भी नहीं होगा आपको ऐसा लग रहा है कि हां सर यह तो यह अगर हो गया और यह हो गया तो इसमें और इटू बाहर निकलता था फिर उसके साथ बाहर निकलता था सामेंटेनिस प्रसेश होते थे लेकिन चुकिंग्यों स्टेप रियक्शन है याद करो मेरी इटू वाली बात मेरी बात सब्सक्राइब आ रिए ना तो हम एक्स के फ्लूएंज में एक्स को जबजशती बाहर नकालना चाहते है अब एक्स भी ना मिलेंगे तुम्हें टाइप मिलेंगे या तुम्हें ओच मिलेगा या तुम्हें जिनके पास ड और्विलिटी नहीं है अब दोस्ट चुकि डी और्बिटल की अविलिबिल्टी नहीं है इसलिए यह निकलने आपको पसंद नहीं करते हैं यहां से निकलने के बाद उतना स्टेबल नहीं है यहीं पर अगर सील होता ब्यार होता आई होता तो मैं नहीं कहता कि कोई बात नहीं या चलो अरिक्शन कर हो तो अगर आपको CLBRI दिख रहा है तो आप EVEN CB नहीं सोचोगे आप EVEN CB सोचोगे ही तभी जब आपके पास फ्लोरीन हो OH हो CN हो यह कहूं पूर पूर लिविंग ग्रूप हो और आप पूर लिविंग ग्रूप पहचानते कैसे हो तो जनरली पूर लिविंग ग्रूप जो होंगे जुकन निकलने के बाद ऐसे बीट रहा हूं और लों तोडने अकब अगर मैं स्टेविल हूं तो मैं क्यों तोड़ूंगा नहीं तोड़ूंगा अब लेकिन ये मजबूरी है इनको तोड़ना पड़ रहा है क्योंकि तोड़ने का इन्फूरइंसर है जो ड्राइव यहां पर ड्राइविंग फोर्स है ठीक है हाँ यह बतलग है कि पहला step हमारा fast था दूसरा step slow है तो electron withdrawing असर दिखा रहा है या electron density असर दिखा रहा है यह इसको बहार ले जाने में ठीक है पासद में आ रही है तो यह बत याद रखेंगे आपन लोग कि सबसे पहले क्या होता है सब्सक्राइब निकालते हैं और उसके बाद एक्राइश को बहार नकालते भी कि उप्रेंस के एको यशार में चलता है बात सब्सक्शंब ने और अदिखा देता हूं यह बतो है आपने कभी चैंस्टि में या एलल पड़ा कि नहीं मुझे नहीं पता ठीक है एलडोल टाइब रियक्शन होती है तो बच्चों को कहा जाता है पानी निकाल दो एड डे एंड जब य। अब यार नौलेज की बात है थोड़ी सी गलत नहीं है कोई अपने पढ़ाने का थारीका है ठीक है लोगों को क्या लगता है यार यह देखो बहुत महबत से मै ले ले लेता हूं को को अबने पढ़ा हूआ अगर कहीं कि हम फंक्šष्थन अप्योंम के मानन तुम्हीं है तो यह को सब्सक्षर्य अफ passé और बीटा लगा है तो हम लोग क्या लोग क्या करते दो तो तुम्हारा आजाएगा नो डाउट डोस्त आजाता है लेकिन बहुतों को ये बात नहीं पता होती बहुत बच्चों के बात नहीं बता होती कि अलडॉल करतों रहे हैं लेकिन कंडेंसेशन करते टाइम वहां पे लगता है जेए में पूछा हुआ है कि अल्डॉल कंप्लीट अल्डॉल में कौन-कौन से मिकरजम लगती है ठीक है तो उसमें एक ऑप्षन था इवन सीवी का भी और और मेरी बात मानों बहुत सारे बच्चों छोड़ के आया था अरे एलडॉल में इवन सीवी कहां से लगने लग देए तो यह वहां का खेल है जब एलडॉल कंडेंसेशन कंप्लेटली बनता है जब कंप्लेटली पानी बाहर निकालते हो तब वहां पर इवन सीवी लगती है क्योंकि दोस्त यहां पर जो ओए चाता है यह पूर लिविंग रूप है अब अगर तुम स्टेप बाई स्टेप सोचो तो सबसे पहले क्या होता होगा यह तुम्हारा प्रोटॉन एसरीग प्रोटॉन है और आपको पता है कि आप जब करते हो तो वहां पर डाल्यूट अनुएज डालते हो तो वहां पर अनुएज बाद डबल बॉन यहां बना देगा ठीक है ओके अचा कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि सर आपने यह वाला एच क्यों निकाला क्योंकि भई यह वाला एच में कांजूगेशन आए नहीं आएगा अरे लाले वाले निकलेगा ही नहीं नहीं तो दूर की बात है क्यों निकलेग यह एलेक्ट्रान विड्राइंग का इंफ्लूएंस पास वाले पर जादा होगा या दूर वाले पर जादा होगा खुद लॉजिक सोचो ना मेरी बात समझो मेरी बात समझना पॉल्यां कि आप लोग जो पढ़के आते हो मैं बताता हूँ क्या मिस्टेक होता है थोड़ा सा ही मिस्टेक है और कुछ नहीं आइज ऑफ फंसली और से जब लोग कर दो सर गामा से सर इसलिने क arrows नहीं निकालेंगे इसे ङूंज़िए नहीं मिले ऑन से सुनोगे तो रहान होगी आफका को सा पहले निकाल तो सर यह देखे अपको का जूगेशन दिखाई देखाई द cuália को गया थ्रेसर पाई बॉं अल्टよね फिक체적ि दे रहा है अब यहाई मैं चाहूं तो यह बना कि दूना आंशर नहीं नहीं पाऊंगा अगर तुम ऐसा बोल रहे हो कि तुमारा कहने का से सर इसले नहीं बनाते को यह आता मतलब तो यह बोलना चाहा रहे हो कि सर माइन बन सकता है सल्सक्राइब कैसे मतलब तुम इसके बाहर निकालना है क्योंकि इसका इसका इंफ्लूएंस either पेफे ह потр कहां प्रहाँ लगाएगा लग दोस्थ लॉजिक सोच पूर्ज ना आंसर इस अलफा पर लगाएगा तो मजबूरी जब अलफा का यहां से निकलेगा इसी के इंफ्लूएंस में यह बाहर निकलेगा ना मेरी बात समझ में आ रहे हैं कि तो एक ही प्रोड़क्ट बनेगा और वही प्रोड़क्ट आपका मेजर होगा और कुछ मेरे म मेकैनिजम तो कड़ते हो रियक्शन तो पढ़ते हो लेकिन आपको इंटर्नल यह नहीं पता होता है कि कौन-कौन से मेकैनिजम से वह गज़र रहा है ठीक है एलडॉल की बात करें तो एलडॉल आपका पहला आपका नुकलोफिलिक एडिशन से जाता है उसकी बाद आपका लगता है दोनों mecanism मेकैनिजम्ब का खेल है ठीक है मे आने वाले सीरीज में एक नेम एक्शन की सीरीज मनाऊंगा जहां पर सरिफ अच्छे छे नेम रेक्शन होंगी जो फेमस नेम् रेक्शन होंगी वहां पर फिर से इस बात को डिसक्स करूंगा और सारी बाते मैं बिना मेकनिजम करूंगा ही नहीं ठीक है तो दोस्त हमने कंक्लूजन क्या निकाला क्या हमने कंक्लूजन सीखा तो देखो हमने में कंक्लूजन निकाला कि एवन सीखा हमने में कंक्लूजन क्या निकाला दोस्त की सबसे पहला कि अगर मैं देखो तो यह टू स्टेप की रियक्शन है तू स्टेप की रियक्शन है इसमें स्टेप नंबर वस्त जो होता है वह हमारा फॉर्मेशन ऑफ कार्मोनियम आयन होता है वह मैं थार्मेशन ऑफ कर्मोनियम आयन होता है ठीक है अडर दे इंदे इंद्ध्लिविंस अव्लिक्त रिद्र्विंग्रों influence of electron फिर ट्राइं ठीक है जो कि इस का बनान को सब्सक्राइल भी करता रहता है and this reaction is my dear fast type reaction ये fast reaction होती है और दूसरी आती है अपनी step 2 जिसको हम लोग बोलते हैं फाइनली की लीविंग रूप है लीविंग रूप ठीक है लीविंग रूप बाहर निकलता है और यह सब आपकी स्लो होती है तो आप देख पा रहे हो अगर मैं थोड़ी सी कानिटेक्स से बात करूं तो हमने एक टर्म बढ़ा है अगर मैं आडियस की बात करूं तो यहां फिरा कॉंसर स्टेप आडियस है क्योंकि सर वही स्टेप स्लो होता है तो चीक है मेरी बात समय आ रही है क्यों पूरी पूरी डिपेंड करती है वे जो निकलने के बाद लिविंग गरुप होता है उससे पूरी बात लिविंग के इसा है लिविंग क्यूंप फास्ट होगा तो पस्तों होगी दिए पर टिक्ष्ट ओला और वैसे भी या टियं ग्रूप पूर होगा तबढ़ हो द दरवाइस तो यार कोई काम कर नहीं है तुम्हारा एवन सी भी नहीं तो फिर याई और एवन एटू से क्यों ना काम चला लिया जाए ठीक है तो इसका बस एप्लिकेशन में आपको समझाना चाहा रहा था कि क्या होता जिस अल्डॉल हो गया और एक लेक्शन तुम और देख ललतों तो जिस पर यह लगए हुए यह सील सीयल त्खड़े हैं अरह यहां पर कह सकते हूं कि अपने आप में eretering का काई होंगिए तो आप क्या कर रहे होगा। चया मैं जो आपका पहला पास्ट होगा सब्सक्राइब्स स कि अध् बिविडार्ब को करता है और गिनने सी यह आपका कार्ब यह कर्बोनियम बोल रहे हो यह के स्टेबिल होता है इस एक है और इसके बाद आप अगले सेप में चक्कि अलो होती है इसका इंफ्ल्योंज यहां पड़ता इसवेश से यह बाहर निकलता होगा दो और कुछ ऐसा बन जाता होगा हुआ है आई होब मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी कि हम क्या करना चाहा रहे हैं ठीक है यहां से इसने अपने आपको स्टिवलाइस करने के लिए डियर्बटल एजिनेंस किया उसके बाहर आपने निकाल दिया उसको ठीक है तो यह कुछ बैसिक सी बाते थी कुछ बैसिक सी रियक्शन थी जो मैं समझा सकता था कि हां यार यहां यहां आपको एवन सी बी आप्जर्व करने को मिलती है और कभी आपने बैंजाइन पढ़ा हो तो वहां पे भी इवन सी बी आप्जर्व होती है मैं लब इतना डेफ में मत जाओ करने के लिए आप क्या करते हो यहां पर इसको स्ट्रॉंग बेस के तौर पर नहीं ले लो और तगड़ तगड़ बेस हैं ठीक है अपने आप में बहुत अब इसके बेस के डालने की वजह से दोस्त कहानी कुछ ऐसी हो जाती है कि यहां पर नेगेटिव आ जाता है और यहा कि बंजाइन का फॉर्मेशन होता है यह और बेंजाइन इस नोट परीपॉर्ड फोर यू इमपॉर्ट्र पूर्द इङ्जाम में बेंजाइन पेतना है कि अरो मैटिक है इसमॉयर वापस मिल जा रही है तो मेरी बात आप समझ पाए रहे होंगे कहां पे अपन लोग जो है कहां पर जो आपन लोग है इवन रियक्शन को प्रोसीड कर ठीक है तो यह आ गई होगी डोस्त आगे बरते हैं जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैंने आपको ईवन कि रादिया कि एटू फिनिश करा दिया कि इई आई फिनिश करा दिया और एवन सी भी फिनिश करा दिया यह चार तरह की एल्मिनेशन रियेक्शन अपन लोग में डिसकस कर लिए इससे पहले मैंने पीछे की वीडियो में सब्स्टूशन बताया था SN1, SN2 और SNI यह तीनों बता दिया था यार यह हमारे तीनों सब्स्टूशन में बताई थी अब बहुत खुल के बताया है कि SN1, SN2, SNI कब होता है इस सारी बाते में आप सर डिसकस कर चुका हूँगा मतलब हम यह जानते हैं कि Elimination reaction क्या होती है और हम यह जानते हैं कि Substitution reaction क्या होती है अब सबसे बड़ा सवाल जो एक्जाम में बहुत बार बच्चों को परिशान करता है कि Substitution करना है कि Elimination करना है यह Chemistry में अपने आप में अलग Chemistry है इसकी मतलब अगर आप इसको कुछ बातों से पकड़ जाते हो तो समल लो आपका question क्यों खतम हो जाएगा मैं इसको बहुत in-depth knowledge में लेकर discuss करूँगा जो जो possible हो पाएगा मेरे साथ ठीक है तो आप प्लीज इसमें हेडिंग डाल दिजेगा comparison और SN reaction and Elimination reaction लिखते हैं जनरली Elimination को मैं Substitution है इसको बस लिख दो चलो SN और E में अपने लोग को comparison करना है देखो सबसे पहली बात अकर मैं इसके mechanism के terms में जाऊं थोड़ी देख के लिए मान लेते हैं यहां पर मेरा कोई CL as a living group लगा है क्योंकि living group दोनों में है H दोनों में है सब कुछ दोनों में है यार एक्दम सेम सिच्वेशन जैसी कि है वैसी लिए रहा हूं सबसे पहले basic बात बता देता हूं कि कैसे आप पहचानते हो कि substitution और elimination क्या होता है मान लेना अभी मैंने सिर्फ OH माइनस लिखा है मैंने कहीं नहीं लिखा है कि alcoholic और aqueous है मैं आपको basic बात बता रहा हूं और मैं बता शायद चुका हूं कि जब भी कभी भी substitution होता है जब भी कभी substitution होता है तो यह जो न्यूक्लोफाइल है यह जो न्यूक्लोफाइल है वह सिग्मा एस्ट्रिक्स CCL पर टेक करता है मतलब anti-bonding of CCL पर टेक करता है during the time of substitution SN1 SN2 बात की बाता भी मैं यह बात ही नहीं कर रहा हूं मैं आपको बस basic बता रहा हूं जब कभी substitution होता है तो यह जो OH- जिसको आप बेस बोल सकते जिसको आप न्यूक्लोफोल बोल सकते हो अगर आपको substitution कराना है तो खुद जानते हो कि मैं इसको कैसे ट्रीट कराऊंगा और न्यूक्लोफाइल जब भी अटेक करेगा तो वह कार्बन और क्लोरीन के सिग्मा एंटी बांडिंग पटेक करेगा और आपका substitution reaction हो जायागा दोस्त ठीक है और अगर मैं इसको करता हूं तो याद रखना जब भी मैं इसको कराऊंगा तो याद रखना यहां पर हाइड्रोजन के पास और सी और एच के पास आप देख सकते हो दोनों बात को पकड़ो दोस्त यहां पर सिग्मा एस्ट्रिक सीचल है और सिग्मा एस्ट्रिक यहां पर सी एच है पकड़ी बात अगर आपको सिग्मा एस्ट्रिक सीचल दे रखा है तो आप उठागे क्या करोगे सब्स्टिटूशन करोगे सिग्मा एस करता है और जब इसको नुकलोफाल की काम करना होता है तो कार्बन और लीविंग ग्रूप में एक्जम्पल यहां पर लिया है लिविंग ग्रूप के एंटी बॉंडिंग करता है ठीक है ओके मेरी बात समद में आ रही है क्लियर कट है अब अगर मैं थोड़ा सा molecular orbital theory पढ़ाऊं MOT तो MOT यह बोलती है कि अगर मैं energy level में बाढ़ता हूं दोस्त तो यहां कहीं सिग्मा एस्ट्रिक होता है और यहां कहीं आपका सिग्मा एस्ट्रिक सी एच होता है मतलब अगर मैं यह energy level है दोस्त यह मेरा energy level है और यह मेरा reaction coordinate है यहां पर OH- द्वारा लेते हैं जिसको तुम as a base बोल ले हो और a nucleophile बोल रहे हो आप एक बात personally समद चुके होगी after this emoji basics emoji है कि यह energy यह है और यह energy यह है तुम बताओ किस energy को achieve करना ज्यादा आसान है कि किस energy को achieve करना ज्यादा आसान है मन में तुरंत आया होगा हां सर यहां के expectation थोड़ी दिर के आप even मान लीजे यहां कि आप e2 मान लीजे तो e2 सर ज्यादा बड़ा है even से इसका मतलब मेरे दोस्त even को achieve करना ज्यादा आसान है इसका मजदन टूई टूए या indirectly बोलू कि substitution कराना ज्यादा आसान है elimination कराने से या यू कहूं कि देखो substitution तुम्हारा low temperature पर ही काम हो जाता है और elimination में तुम्हें अक्सर most of the reaction में high temperature लगता है तो असल में high temperature हम देखे यह करते हैं कि इसको एक force of energy provide करते हैं कि जा बेटा मैं तुझे इतनी energy दे रहा हूं in the form of temperature increase करके कि तू इसके anti-bonding of CH पे टेक कर और elimination reaction को proceed कर इसलिए books लिखती है कि जो substitution होता है दोस्त वो लिखती है कि substitution हमारा low temperature पे चल जाएगा आर्टी पे चल जाएगा room temperature पे लेकिन elimination के लिए most of the reaction में आपने देखा होगा high temperature या अंगीटी बन जाती reaction में ऐसे बन जाती है मतलब temperature की symbol बन जाता है मैं इसको अंगीटी बलाता हूं है लेकिन अगर आपको elimination कराना है तो आपको temperature हाई देना पड़ेगा एस पर करना चाहिए कि substitution के लिए मुझे रखना चाहिए अब आगे चलके हम यह भी देखेंगे अगर मैं किसी तरह से इस energy को कम कर दूं किसी तरह से कि अब कम कैसे करूंगा वह आप खुद बताओगे अभी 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 इवन सीवी पढ़के आए हैं हम बताएंगे आपको कैसे कम करेंगे अगर इस energy को किसी तरह से कम कर दूं इस गैप को थोड़ा कम कर दूं तो यह अचीवेबल गैप हो जाएगा मतलब उस टाइम आपक सकते हैं हां करा सकते हैं अगर मैं सिग्मा एस्ट्रेक्श की एनर्जी लेविल को एंटी बढ़ने को कम कर दूं तो कैसे कम करूंगा वह आभी आगे देखेंगे अभी हमारा मेन मोटव यह है कि हम सबस्टूशन में पहचाने हैं तो हमने पहला ट्रेंड दिया एफेक्ट of temperature के नाम से mm कि temperature में को यह बताया चीदब टेंपरेचर आड़ी यह लो पर होता है तोब सब्स्टूशन परसीड करा सकते हो और जब समय नहीं अ चनलता है चलाए अचिवा रहा हे क्योंकि इसका antibandals ज्यादा उपर हैसके इस जब सबसे पहला आप कैसकते हो दूसरा factor आता है reagent factor दोस्त हम reagent factor का फाइदा उठाएंगे और हम देखें कि कैसे हमको elimination कराना है कैसे हमको substitution कराना है तो इसको बताने से पहले मैं आपको बता दूँ रीजेंट की जगे आप इसको एक्टेंड देख लो यार पहले पहले तो आपको बता दूँं यह बात सबको बता है कि आर एस और ऐइवन रियक्जेंट गहने दोनों ही का जो ऑरडर होता है वू थ्री वह आपका क्या होता है 1 degree, 2 degree और 3 degree यह आपको पता होए चाहिँ बात कि अगर आपको ZN1 E1 और E2 करानी है तो उसमें जो मेजर ती यह वो 321 की आती है ठीक है और अगर आपको SN2 करानी है तो उसमें भी आपकी 123 आती है ऐसा है कि अगर तुम्हारे पास 1 Degree का तो तो आपकी क्या होगी एसन तू होगी अच्छा इन सब को बताने से पहले यह भी बता दूं कि कोई भी चीछ 100% डील नहीं देता को भी 100% डील नहीं होती कहने का क्या सेंस है कि यह कोई दावा करके नहीं ठोक सकता कि हां यार 100% सब्स्ट्टूशन होगा या 100% होगा एकाथ केसिस को छोड़ोगे 95% केसिस में हम लोग मेजर और माइनर चेक करते हैं हमसे एक्जाम में बस पूछेगा कि हमें से कौन सा डॉमिनेटिट प्रिडक्ट होगा वो यह कही नहीं कहेगा कि अल्मिनेशन नहीं हो सकता अल्मिनेशन भी हो सकता है आपका 1 डिगरी का है तो एसेंट 2 की चांसेज हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि ए टू की चांसेज नहीं है मैं अच्छीच नहीं कहूंगा एटू की चांसेज भी है ठीक है लेकिन एसेंट 2 की क्या हो गई most probable chances होगा है ठीक है उसी तरच पर अगर आपका रिएजन 2 डिगरी है तो सबसे ज़्यादा confusion यहीं होता है two degree में क्योंकि यहाँ पे तो दोस्त SN1 भी हो सकता है, SN2 भी हो सकता है, E1 भी हो सकता है और E2 भी हो सकता है, no doubt हम compare करी नहीं सकते हैं, सिर्फ region को देखके कभी भी single factor, कभी भी single factor decide नहीं करता कि आपको substitution होना है या elimination होना है, कभी भी, याद रखिएगा, बहुत सारे factors काम करते हैं, इसलिए मैंने पहले बताया temperature factor और फिर बता रहा हूँ region factor, ठीक है, तो तीसरिया है कि अगर आपके पास रिया reagent 3 degree का हुआ, तो यहाँ पर E2 होगा, E1 होगा और SN1 होगा, SN2 की तो आप सोच भी नहीं सकते हो, क्योंकि SN2 में crowding effect आता है, तो आप SN2 की मत ही सोचो तो ज्यादा अच्छा है, आप किसी सोचोगे, E1 की सोचोगे, E2 की सोचोगे और SN1 की सोचोगे, एक दम नहीं कहूँगा कि सिर्फ SN1 की सोचो, एक दम नहीं करो कहूँगा कि SN1 की सोचो, सिर्फ एक फेक्टर नहीं है दोस्त, ठीक है, तो यह दूसरा फेक्टर था, इसको बोलते है, reactant फेक्टर, कौन सा reactant case nature का होगा, उस से decision लिया जाएगा, ठीक है ओके, तीसरा फेक्टर आता है, लीविंग ग्रॉप फेक्टर, बहुत सारी कहानी तो यहीं सॉल्व हो जाती है, देखो, अगर आपका पूर लीविंग ग्रॉप हुआ, such as fluorine type, तो वहाँ पे most of the chances है, कि आपकी E2 Elmination हो, और ये भी chances है, कि होफ मैं इल डाए, लेकिन चुकि अभी भी हम दोबारा पढ़के आए, कि अगर पूर लीविंग ग्रॉप है, but under the influence of electron withdrawing group है, under influence of electron withdrawing group है, तो अभी पढ़के आए, कि पूर भी होगा, और influence of electron withdrawing होगा, तो E2 की जिए क्या लग जाएगा, E1C भी लग जाएगा, but होगा Elmination, होगा दोस्त, Elmination, Substitution की यहां तुम नहीं सोचोगे, मतलब तुमसे ज़्यादा डफ में पूचता है कि नहीं भी या Elmination होगी कौन सा Elmination, तो ठीक है, E2 होगा, E1C भी होगा बात की बात है, लेकिन अगर मैं तुमसे कहूँ, अगर मैं तुमसे कहूँ, कि Substitution Elmination में जाच करो, तो हाँ या Substitution तो यहां पे नहीं होगा, अगर आपका Living Group क्या है, पूर है, ठीक है, लेकिन अगर आपका Good Living Group है, ब्रॉसाइलेट, ब्रॉसाइलेट, मिस्टाइलेट, फ्लोरीन, मलब सॉरी, क्लोरीन, ब्रॉमीन, आयोडीन, हाना, OTS, OME, OCF3, तरह तरह के हैं, सब डिस्क्स कर चुके हैं, पीछे यार, अगर यह हमारे Good Living Group में जाते हैं, तो यहां पे मैं नहीं कहूँगा कि, only SN2 होगा, या SN1 होगा, कुछ भी हो सकता है, even भी हो सकता है, E2 भी हो सकता है, सब कुछ हो सकता है, हाना, तो मतलब यहां पर substitution भी टेक्लेस प्लेस कर सकते हो, और elimination भी टेक्लेस कर सकते हो, ठीक है, तो अगर Good Living Group है, तो आप decision मेरे साब से नहीं ले पाओगे, आएजर सब्स हो जाएगा, हरे या, substitution तो नहीं होगा, चल, elimination होगा, इतना तो guarantee है कि अलकीन मनेगी, हाना, तो बहुत बड़ा दिमाग का बोजा खतम होगा, दो option ऐसे cancel हो जाएंगे, substitution वाले, guarantee है, बचेंगे, आपके पाद जो option, elimination वाले बचेंगे, उसमें आपको tick करना होगा, ठीक है, म मेरी बात आप समझ पाए रहो, logically समझ पाए रहो, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, just one minute, my dear, चेक है, चली, अगला आएगा, effect of, base and identify, the king way to identify, कि substitution होना है, कि elimination होना है, बहुत तगड़ा तारीका होता है, मैं आपको बता देता हूँ, कैसे इसको पहचानते हैं, कि हमको substitution करना चाहिए, या हमको elimination करना चाहिए, इसके लिए concept लगता है, उस concept को बोलते है, orbital concept, species किस orbital से belong कर रही है, उसका बहुत बड़ा role play होता है, ठीक है, समझिएगा, अगर मैं 1S से 5P की तरफ जाओं, तो जो size है न, वो increase कर रही है, और एक term आपने का भी पढ़ा होगा, charge density, that is, charge per unit area, चुकि अगर मैं बात करता हूँ, मेरे पास CL minus है, BR minus है, और I minus है दोस्त, सब पे charge minus है, इनका same है, area का अंतर है, I minus की size बड़ी होगी, तो charge density अपने आप क्या होजाने वाली है, गटने वाली है, charge density factor polarization की responsible होती है, जितना ज़्यादा charge density होता है, उतना ज़्यादा polarization होता है, मतलब अगर charge density decrease करेगी, तो polarization भी decrease करेगा, वाली होता है दोस्त, पॉपॉलाइशन डिक्रीज करेगा, तो attraction भी decrease करेगा, मतलब नीचे वाला जो है ना, वो attraction factor काम करेगा, और उपर वाला जो है, अब दोस्त होता क्या है, होता ये है कि, कि जब तुम 1S से 5 की तरफ जाते हो, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, उसको रप कर दे रहा हूँ यार एक बार, जगे नहीं है दोस्त, जब आप 1S से 5P की तरफ जाते हो, तो nucleophilicity बढ़ती है, and basicity घटती है, मतलब उपर की तरफ substitution होने की chance जादा है, और नीचे वाले का elimination होने की chance जादा है, मतलब अगर आपके पास I- है, BR- है, CL- है, तो यह तीनो most probable chances है की substitution करेंगे, क्योंकि यह nucleophile है अच्छे, और nucleophilic reaction होगी तो substitution reaction होगी, एवन मझे 3P को नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि यह border होते हैं, मैं ज़्यादा बोल जाओंगा अगर 3P को बोल गया, इन दोनों पर main focus करो, 1S जैसे example के तोर पर NH हो गया, KH हो गया, यह जितरे भी अगर आपको मिल जाएं, यह आपको कभी मिल जाएं, तो यह तगड़े, बेस नहीं, बेस नहीं, तगड़े बेस होतें, तो यह जो है, यह हमारे बेस होंगे, वेनस वाले, 4P और 5P वाले अच्छे हमारे न्यूक्लोफाइल होंगे, बाट फस्ती है कि 3P वाले में कुझा, 3P में आएगा, CL माइनस हो गया, S2 माइनस हो गया, 2P में आपने बहुत famous हो नहीं हो गया, Bernard R माइनस हो गया, NS2 माइनस हो गया, OH माइनस हो गया, crowding बढ़ गई, इनको बोलते हैं borderline, यह दोनों हमारे क्या है borderline पे हैं, में पंगा आता हैं, इनको कैसे judge करें, ठीक है, सर आपने कह दिया कि, 5P और 4P वाला है, आप most of the charges में आप substitution कराओगे, आप elimination कराओगे, no doubt, बात सर फस्ती है, आपके इस 2P वाले की, और सर इस बात फस्ती है, तीपी 3P वाले की, कि यहाँ पे यह हमारा borderline है, borderline मतलब दोनों factor काम करते हैं, substitution भी काम करता है, और elimination भी काम करता है, अब हमको देखना है कि borderline के अंदर क्या होता है, तो borderline के अंदर अगर मैं जाता हूँ दोस्त, तो मैं example ले लेता हूँ, CH3-, NH2-, OH-, और F-, सारे हमारे 2P वाले की और borderline के अंदर में आते हैं, तो जब आप left से right जा रहे हो, देखना जान से, carbon है, nitrogen है, oxygen है, fluorine है, जब आप left से right जा रहे हो, तो इस case में याद रखना, nuclear felicity और basicity directly professional होते हैं, और nuclear felicity भी घटती है, और basicity भी घटती है, तो यहां से यहां जाएंगे, तो nuclear felicity भी घटेगी, और basicity भी घटेगी, मतलब CS3-, अच्छा nucleophile में भी आएगा, तो अच्छे base में भी आएगा, लेकिन अगर यहीं पर थोड़ा सा बलकी मिल जाए, crowded मिल जाए, थोड़ा सा ऐसे crowded मिल जाए, तो यह जो होगा ना, यह तगड़ा base में कैटेग्री माने लग जाएगा, क्राउडिंग बढ़ा गई, नॉर्मली अगर हम left से right जाते हैं, तो nucleophilicity भी घटती है, और base भी घटती है, ओके, जो जितना highly electronegative होगा, वो उतना poor nucleophile भी होगा, और poor base भी होगा, ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है, तो यह एक factor है, जो कि हमको बता देगा, कि तुझे substitution करना है, या elimination करना है, borderline के लिए थोड़ा, असमंजस होता है, no doubt door, इसके लिए आगे चलके, हम लोग solvents का roll खेलेंगे, solvent decide करते हैं, कि किसको क्या करना चाहिए, ठीक है, यह सारी बात है, कि मान लो तुमारे पास यह आ जाता है, CS3, CS2 नेगेटिव, यहां आ जाता है, CS3, CS2 नेगेटिव, और यहां आ जाता है, दोस्त, CS1 नेगेटिव, अब मैं तुमसे बोचता हूँ कि, अच्छा nucleophile कौन, और अच्छा base कौन, बात देखिए, ठीक है, तो थोड़ा सा logically सोचना है, इसको मैं A बोल रहा हूँ, इसको मैं B बोल रहा हूँ, और इसको मैं C बोल रहा हूँ, और मैं आप से बोल रहा हूँ, compare करो, इनके basicity में, और इनके nucleophilicity में, क्योंकि, 2P orbital के हैं, तो जैसा base हो, कव ऐसा nucleophile होगा, इसको नजरिया मेरा थोड़ा सा सोचने का लागा, इसको मैं S करेक्टर के form में सोचता हूँ, आप कैसे सोचते हो, आपका अपना तरीका है, मैं इसको S करेक्टर के तौर में सोचता हूँ, मेरा ये मानना है कि भाई देख, कभी न कभी ये acid रहा होगा, उसके बाद ये किसी acid का conjugate base है, ये तीनों किसी acid का conjugate base है, मतलब ये ethane का है, तो ये ethane का है, इस सारे acid के loose के conjugate bases है, अब यार अगर कोई conjugate base already stable है, लोगिकली सोचना, अगर कोई conjugate base already stable है, तो क्या वो वापस attack करने जाएगा, बोले जाओ भाईया reaction करो, उस तो आराम करने जो भाईया मेरे हैं की नहीं है, अगर मैं A को C से पूछता हूँ, तो C बोले का यार मैंने ना अपना H प्लस दे दिया, मुझे दर्द हो रहा है, मुझे दुख है, क्यों दुख है, बाई मेरे S करेक्टर जादा होगी, तो इलेक्टो नेगरिटी जादा होगी, इसका मतलब मैं नेगरिटी चार्च को होल्ड कर सकता हूँ, मुझे उतना गम नहीं है, अगम नहीं है तो मैं stable नहीं हूँ, तो क्यों जाओं attack करने, है कि नहीं, मैं attack करने क्यों जाओं, attack करने तो वो जाएगा निसको जरुद पढ़ रही है, कि हाँ भाई यहाँ से निकालने के बाद आग के फच गए, आप कहां जाएं, तो यह वाला जो है, वो मजबूरी में आपका as a nucleophile attack करने के लिए रेडी हो जाएगा, लेकिन C वाला मना कर देगा, नहीं यार, नहीं करना है, इवन बेस के फ़र्म में भी ही होगा, अगर मैं बोलू कि H+, खाओगे, पखलवा गया होगा, अभी तो H+, छोड़ के आएं, फिर से वाइस खा लेगा, इस से पूछ लो, कहां यार, मुझे दर दो रहा है, यार, ए बोलेगा, है की नहीं है, अभी त्यार, लूस तो किया, लेकिन stability feeling नहीं आ रही है, काश मेरा H+, मुझे वापस मिल जाता, एक मन की feeling है, यह मेरा अपना सोचने का तरीका है, तो मैं कहूंगा कि A, B, C में अच्छा nucleophile कौन सा हो जाएगा, A, then B and then C, nucleophile बोलो, base बोलो, ठीक है, यहाँ पर यह काम कहा रहेगा, ठीक है, clear cut है, यहीं बात थोड़ी संज में आ रही होगी, हाना, एसर नहीं है कि नहीं जाएगा, मजबूरी में सब कुछ chemistry है, reaction होती है, तगला nucleophile काम कर सकता है, यह comparison word है, मैंने आपे comparison word यूज किया है, हाना, तो ultimately हम यह देख पाने दोस्त की 5P, 4P वाले जलिनली सब्स्टूशन, 1S वाला most of the time elimination, 2P, 3P वाला borderline पे है, मैं question दे रहा हूँ, आप बस मुझे nucleophilicity और basicity में range कर दो, मैं समझ जाओंगा कि हाँ, आपको समझ में आ रहा है, तो मैं question दे रहा हूँ, फिर pause करूँगा, आप try करना, यह मान लिए, मैं लिए, CL- मैं लिए, I- मैं लिए, OH- मैं लिए, F- मैंने लिए, BR- मैंने लिए, let's suppose करो, CN, CH3- मैंने लिए, S2- मैंने लिए, F- BR-, CL- हो गया, हाँ हो गया, NH2- लिए, यह सारे लिए है, ठीक है, और मैंने आप से कहा, कि काम करो, मेरे लिए ना, इनको nucleophilicity की order में, और इनके basicity की order में arrange करो, ठीक है, के कौन अच्छा nucleophile कौन अच्छा base, पलट मत देना भाई, क्योंकि यार, टॉप से बॉटम तो ठीक है, inverse relation है, लेकिन left से right, directly relation है, इसलिए, इतनी बुद्धी मत लगा देना ज्यादा वाली, कि nucleophilicity निकाल लिए, पलट दिया, सर बेस्टिटी लो परस दिया, सर आपके सांद बेस्टियम दे लिए, ऐसा मत करना, ठीक है न, चलो, वीडियो को pause करो, सोचो, टाइम लो, फिर हम आगे वरते हैं, मैं समझा देता हूँ, ऐसे कभी सवाल आए, और आप से बोले कैसा अरेंज करो, और मुझे बताओ, कि further product में reaction, product क्या बनेगा, तो इसके लिए आप orbital पहले चुन लो, यह कौन से बिलॉंग कर रहा है, यह किसे बिलॉंग कर रहा है, यह आपका बिलॉंग कर रहा है, आपका फॉर पहले यह बिलॉंग कर रहा है, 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 यहां प्याराम से एक सील है और एक एस माइनस है अभी मैंने बात किया था आपको पता भी होगा कि एस टू जो है गुरुप 16 का है और से ल माइनस ग्रुप 17 का है तो लेस से राइट जाएंगे तो नुकलो फ्लिश्टी भी घट्ती है और बेसिटी भी घट्ती है मतलब एस तू माइनस ज्यादा अच्छा नूपलो फाइल हुआ अब फिर भाई काम अपने लोग किसमें कर देंगे तूपी वाले में कर देंगे तूपी में कौन है एक ये दो ये ती और ये ता जो लेस्ट नेगिटिव है वो अच्छा हो जाएगा तो यहां आएगा सिस्ट्री माइनस यहां आएगा उसके बाद को नाएगा भाई उसक माइनस दोस्त और लास में तुम्हारा आजाएगा एफ माइनस यह हमने काम किया किसमें न्यूक्लियोफ वेलिसिटी के अंदर काम किया सबगर मुझे अब मुझे अगर बीश सीठी के बारे में सोचना है तो पल्तूंगा थोने ही फुरा बथा ज्यतना अच्छा ऊठरो नूक्लिवाइल उतना च्छा भाएग। पर तो यार वह कब लगाप प्रियर्सटी में ढूस लीए अट 2- वैस पेंश माइनस एफ मेस य क्या आएगा धान से सील माइनस या स्टू माइनस तो अच्छा ना अच्छा बेश उसके बाद तो फिर भी यार माइनस और लास्ट में इसका रिवर्स आंसर नहीं है दोस्त ठीक है तो यह मत करना जल्दी में कि पलट दो तो यह तरीका होता है कि आप नुकलो फिलिसिटी औ उबाइटल गृष उल्द और वाइटल कंचेप्ट तीक फिर बोलना हूं कि सिर्फ यह ए इक नहीं है और भी कंचेप्ट है अगला कंसेट आता है यह हमारा न सॉल्वेंट हुआ है uh हमको सॉल्एंट से देखना होगा कि कौन कौं से टाइप के सॉल हैंने रिस्कष्श किया था confidence तो दो तरह सोल्वेंट हुट पूलर और एक नॉन पोलर और खॉलर में बहुते हैं फोल अब टो आपने अमोबन देखा होगा कि अगर कोई reaction polar protect solvent में है तो वो generally SN1 हो सकती है या तो even हो सकती है और अगर वो polar A protect में है तो chances है कि उसकी SN2 भी हो और उसकी chances है E2 भी हो दोनो possibilities इसके साथ बन सकती है हना एक possibility नहीं कहूंगा लेकिन हाँ दोनो possibility बन सकती है ठीक है ओके उची तरह कभी तभी ऐसा भी आएगा कि भाई आपके पास न्यूक्लियो फाइल तो है या बेस तो है बेस तो है जैसे मैंने कहा कि बेस है लेकिन बेस की भी दो category है एक स्ट्रॉंग बेस और एक भी बेस अगर आपका दो स्ट्रॉंग बेस है अगर दोस्त्व का स्ट्रॉंग बेस है तो पूरी पूरी चांसे कि तुम आरी इवन जाए या एटू जाए मनलब अलमेनेशन रियक्शन लेकिन अगर आपका वीग बेस है तो पुरी पुरी चांसे है कि या दोस्त कि SN1 जाए और SN2 जाए और अगर SN1 SN2 में जाना है तो आपने आयनिक और न्यूट्रल पढ़ा होगा वह या ओच माइनस और पानी तो यह मेरा न्यूट्रल है और यह मेरा आयनिक है अना पड़ा नहीं बाद तो यह ज्यादा dominant होगा तो SN2 के लिए ज्यादा अच्छा है और SN1 के लिए ज्यादा अच्छा है और इंडफ्ट हो जाएगी कि SN2 में भी तुम्हें देखना है तब अभी तो हम सब्सुशिशन में देख रहा है लेकिन हम सब्सुशूशन चाहते तब ही हम देख सकते हैं और इस तब्यू टी ऑप इंड़ान रख सकते हो कि यह यहार ऐसा होगा तो ऐसा करेंगे इस तरह अगर बेस की में बात कर रहा हूँ तो यार कभी भी बल्की बेस लिखा होता है बहुत बल्की होता है बहुत फेमस रिक्षन है बल्की बेस होगा यह भी यू कुछ नहीं यार ठीदि आसा है यह यह कुछ ऐसा है ओ माइनस ले लिया क्या प्रसें विद्विया तो यह इतने बलकी है कि हमेशा क्या करेंगे बेश की तरह काम करेंगा बेस होगा तो Elmination नहीं है जनलर यह हम लोग एटु पर करना लगते हैं अब कि बार कि आप हीट से भी पहचान सकते हो हम ठीक है हीट से भी बहचान सकते हो कि कैसा नेचर है कि इसके अलावा कभी लिखा होगा एक्वस के भच जब एक्वालिक रिखा होगा तो मतलब यह इतनल क्रेदेंस हो गया या कोई भी हो गया इसकेस में आप जो है यह इन इटू की बात कर रहो है और अगर आप पास एक्वस है तो अलब यह पानी प्रेंस में तो तर्वा नुकलो फिलिस्टी आ जाएगी लब आप SN2 reaction most of those में favor कर सकते हो ठीक है ना तो E2 और SN2 आप दोनों प्रफर इसमें आप कर सकते हो अगर आपको अल्कॉलिक की वेच और एकपस की वेच दे रखा हो तो दोस्त यह सारे factors थे जो मुझे लगे कि अगर मैं आपको बता दूँ तो आप कर जाओगे कुछ ना कुछ तो हना इतनी सारी बात हैं हमने आपसा डिसकस की एकाथ example ले लेते हैं आई यह जैसे मान लीजिए थोड़े ज़र के लिए मैं ज conviction ये और जादा कूछ ने लिया वस्टना है यहां यह हीट समझ जाओ ही रखार है कि पहला क्या रखा है ही दिरका क्या रखाए एक दूसरा क्या रखा है पूर एल सब्सक्राइब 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 कि अगर मान लो मैंने सवाल दिया कि यार जिरिया और यहां लिख दिया कुछ ऐसा वीडियो को पॉस्ट करना सोचना की क्या है अब लोजिक लोजिक दोस्ट लोजिक इतना ज्यादा क्राउडिंग है कि तुम बताओ क्या इटू सोचोगे क्यों है यह निए निए यह सोच लुक्त जिए इसर नहीं सोचूंगा एसंट तो दूरुन सोचता लेकिन वो तब सोचता जब यहां पे क्राउडिंग कम होती है यह तो ठीक है चलो 3D डिग्री है यार रियेजंट हमारा अच्छी बात उनके लीरे तो सोचना नहीं है यहां पर बैठा है तकड़ा तकड़ा मतलब बन बैश तुमसे बोलता है सब्रक्त बनाएं तो तुसे क्या मतलब उससे कि तूझ अलमने एवन होना एट होना है ही कLovelean मेरी अगर तो उसने का भाई मुझे बना के दो मुझे मतलब नहीं है तो तुम्हें क्या फरक पड़ता है तुम्हें तो इतना पता इलकीन बनेगा कि यह मेरा अलफा है और यह मेरा बीटा है मैं अलफा बीटा से डबल बॉंड निकालूंगा अगर मन में यह भी कुछी मच रही है कि ईवन रखक हैं तो अगर अभी बात की बहुत जाएगा तो आप ऊच्योंप लेकिन अगर यही चीज में दे दूना ऐसे कि अगर यहां लिग दूग हुआ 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 है अब क्या करोगे अब देखो एसेंट टू तो मत सोचना गलती से भी रिएजेंट 3 डिगरी का है सोचा जा सकता था या है अगर यहां को देखें तो सन्वन है लेकिन बाइच साथ दोस्त उसने खुदी दे दिया कि यह हीट हो रही है और वैसे भी देखो यह अलकॉहल पड़ा है अलकॉहल है और हीट भी दे रख़ी है तो तू एसन के लिए तो नहीं सोचेगा तो एसन के लिए तो नहीं सोचेगा फिसके लिए सोचेगा Elimination के लिए सोचेगा Elimination के लिए सोचेगा तो Even सोचे यहां एटू सोचे तो फिर यहां पर आप सोच सकते हो कि Even होगी क्योंकि इस बाइग Crowding उतनी नहीं है तो आप Even के लिए सोच सकते हो At the end हमने Even के लिए सोचा आंसर वही ले आके चले आए तो दोस्त पहले और दूसरे एक्जम्पल में अंतर बस इतना था दोनों नहीं अलकीन दिया इवन और इटू मेकानिजम से अलग अलग आंसर दोनों का यील्ड वही आया प्रड़क्ट वही सेम आया ठीक है बट हम इतना तो बच गए ना कि सब्स्टूशन नहीं कराऊंगा वाई साब करा सकता हूं ठीक है एक एक इग्जम्पल देता हूं यह कुश्चन आया हुआ है जैई का कुश्चन है उसने बस पूछा था कि नंबर और पॉस्विल प्रड़क्ट बताईए नंबर और पॉस्विल प्रड़क्ट पूछे दे अब अगर तुम्हें wiliamson synthesis reaction याद हो wiliamson synthesis reaction याद हो तो यह वह region का example मतलब मुझे मतलब ही नहीं है नाम से फिलाल हमें तो मतलब है मेरे को कितने बन सकते हैं देखो दोस्त यह डिए टूटिका है यह बहुत जादा क्राउडिक भी नहीं है यह अभी उसने मेंचन नहीं किया है तो सुनो मैं सही बता रहाहूं Shistä whenwy possible he salir to be possible he even possible heaito कि लेकिन अगर मैं ज्यादा ना सोच आए सोच कि number प्रसट बता तो मैं या सब्सिटीशन से बनाऊंगा या तो अलों सो बनाता हूं तो अगर मैंने इसी कोश सब्सिटुशन लगाया इस में ने सब्सिटुशन लगाया तो कहानी कुछ यह हो जानी है क्या एक पॉसिबिल प्रोड़क्ट मेरा यह आया प्रोड़क्ट नूम्मर वन ठीक है माइगरेशन का कोई रोल नहीं है सब्सक्राइब कर भी दोगे तो तुम्हें मिलना मिलाना कुछ नहीं है कार्वोकटन उस्से जाधा स्टेवल हो नहीं सकता यहीं पर अलड़ी स्टेवल बैठा है तो उससे ज्यादा स्टेवल तुम क्या करा होगे है कि नहीं है लेकिन अगर अगर मैं इसको ऐल्मिनेशन के 速 जो इन ही में सोचता हूं इसी चीज को हए तो यार जिसपे हैलोजन लगा है वह अलबगल वला बीट अर यहां से द suburbs यहां से इसने काम किया जब वेल गीया तो यह हाइड्रोजन हो गया ओगा इस हड्रायन को यह एप्सट्रेक्क करका निकल गया तुम्हारा एक ถes nah ethneul हाना एक बनीर तुम्हारी क्या एक बनीर क्या अलकी güne है deuts है यहाँ पैण लेता है कि यह रहा होगा यह नहीं रहा होगा है अब तोटल मिलाके तुमने टैट्र प्रड़क देखे अब तुम बहु है यहां एक है न बाबने ना उसने number of product पूछाता है major minor नहीं पूछा था यहां पे असल में दो प्रोड़क्ट बने हैं एक अलकॉल बना है एक अलकीन बना है दो प्रोड़क्ट दोस्त यहां से बने हैं और एक प्रोड़क्ट यहां से बना है टोटल मिला के इस question के तीन प्रोड़क्ट बन गए इस question के दोस्त तीन प्रोड़क्ट बन गए जिसमें से दो हमारे elimination की वज़ा से आए और एक हमारा substitution की वज़ा से आया मतलब एक उसने इथर दिया, एक उसने अलकोहल दिया, एक उसने अलकीन दी, तीन पुटक दिये, ये दोनों दोस्त अलमिनेशन से आये और ये दोस्त मेरा सब्स्टिशूशन से आया, इसलिए बोलते हैं कि अगर आपको रियेजेंट के बारे में नौलेज है, तो आप गेम क आपने ऐमिनेशन पढ़ाओगा, दियाडेशन पढ़ाओगा, मैंने पीछिवाली मिकस विकादे freer में बता भी रखा है, अब मोस्ट उपते केसे में लोगों कू लगता है कि जो दियाडेशन होता है, वो हमारा 은ज होता है, लेकिन ऐसमें बहूत जादा ही अगर तुम्हें even करना है तो तुम यहां पर स्ट्रॉंग सल्फियूरिक डालोगे या फॉस्फोरिक डालोगे हीट करने के साथ या पीटू ओफाइव डालोगे तो आपको even की तरफ नजर आएगा और अगर तुम्हें चाहिए चाहिए अरे और स्ब्साम की तो टुम्हें थैसना इसका भी मेंटर कर जाता है Oh इतना ज्यादा इंपोर्टेंट है यह कि अगर तुमारे पास एल टू ओ थ्री है और हीट है और एक उता डबलू ओ ठीक है डबलू वेल इंडियम ओ ठीक है यह आपका सेट्जफ में जाएगा जब कि पी-ओ-C-L-C-C-L-3 है या थौरियम ऑक्साइड टी यह दोनों तुमार जाएगा तुमारा काम हो जाएगा एक इग्जम्पल दितना हो एक कोशन दरूंगा टीन अलग अलग अंसर लाओंगा जस्ट बिकॉज दो इनके वजय से दिखाता हूँ दिखाना हूँ चलो जान सुनना टीन के अलग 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 अंसर एक मैंने डाला है स्थ्री पीओ- अब यह जाएगा इवन जाएगा तो कार्बो कटान बनेगा और कि शिफ्ट की पॉस्बिल्टी ऐ हैं जिएए त disrupted की पॉस्बिल्टी है ठीक है इसमें मुझे एक बर को सोचने दो की हां मुझे मुझे इसको एसे कर देना दोस्ति यार ह्योग क्यों की थोड़ा से प्रॉडक्ट डिस्टब कर सकता है मुझे बईक्सेक्टन दो कि मैं दिखाना चाहता हूं कि shift होता है और नहीं भी होता है अब लगबग लगबग कुछ जो जैसी मैं उमीद कर रहा हूं वैसा मैं product उमीद कर सकता हूं कि या इसको यहां कर दो जाता अच्छा होगा क्या कोशन उठा लेता हूं यार क्यों उतना सब्सक्राइब मार रहा हूं कि अधिक जस्वर्ण देना कि यह दिया रखा है को अधिक हमसे बोला है कि मुझे इल्ड दो अलग अलग कर्डिशन पर तो पहले अगर मैं इसकी सोचता हूं तो कार्बोकटान यहां बनेगा कार्बोकटान यहां बनेगा हाइड्राइट शिफ्ट होके कार्बोकटान यहां पहुंचेगा फिर से एक शिफ्ट होके कार्बोकटान यहां पहुंचेगा और जब यह कार्बोकटान यहां पहुंच तो उसके बाद जब डबल बॉंड बनेगा तो कुछ दोस्त ऐसा बन जाएगा कुछ ऐसी सिच्वेशन आपके सामने आ सकती है कि हाना आपने कुछ नहीं करना के कांब आपने कुछ नहीं करना कारव कुटréalन यहां लाया है हईडरPhone करके कारवा क्रेशन यहां पहुंचा फिर मिठाईट करके कारो कोट्रूर्द यहां पहुंच तो मिधाईल यहां आया औल बना से की हाना एक्जन देटीं मिन या कि हो जाए गां एक प्रडॉक्ट आपका यह आया एल्टु अधरी यह तो इवं से आया एल्टु इटु उती तुम्हारा हो गया एटू यहां पर मेरे खाले सजेफ का और होफ्मेन का ज्यादा फरक नहीं पढ़ना चाहिए तो कि मेरे पास एक ही यिल्ड है तो यहां अब एलफ़ा ले लेते हैं यहां पर बीटा ले लेते हैं मतलब यह वैसे का वैसा ही रहेगा हाना इसमें शिप्टिंग नहीं होगी और इसमें भी आंचर आएगा दोस्त क्योंकि माइनर मेजर के प्रोड़क्ट लिया नहीं मतलब अगर मैं थोड़ा सा कोशन और अच्छा लेता अब लेता प्रोड़क्ट एक में रखता मैं पी एचोटू और हीट और एक में रखता मैं एल्टू थी और हीट तो दोनों का लगले इसका आंचर आता कुछ ऐसा और इसका दोस्त आंचर आता कुछ ऐसा पर बात क्लियर कड़ा है समना रही है तो हम यह देख पा रहे है कि कहां पर कौन सा हीड़ बन रहा है कब बन रहा है कैसे बन रहा है और यह सारी चीजे आपको question के लगाने से experience से आएगा ठीक है अब मैं एक question की series plan कर रहा हूं जहां पर मैं reaction mechanism अभी तक मैंने जतना पढ़ाया है आज तक का A to Z reaction mechanism का end होता है 19 part पर एक last 20 part आएगा जिसका नाम होगा question of the reaction mechanism ठीक है मैंने जितना possible हो सका दोस्त मैंने पढ़ाया आपको उमीद करता हूं कि आपको यह पूरी series जितनी भी मैंने पढ़ाई वह आपको अच्छी लगी होगी आपको समझ में आया होगा आपने देखा कितनी depth से मैंने edition से शुरू करते हुए substitution substitution के बाद मैं elimination band किया है मैंने it's take so much time बहुत महनत लगती है बहुत समय लगता है दोस्त ठीक है I hope आपको यह सारी series मेरी प्यारी लगी होंगी ठीक है मैं उमीद करता हूं कि मैं जल्दी एक question bank लाओंगा जो पूरा the action mechanism पर बेस्ट होगा ठीक है thank you very much दोस्त ठीक है बस questions की practice कि रहना अच्छे-च्छे questions लगाते रहना आपकी practice अच्छी रहेगी ठीक है हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलना और वीडियो अच्छा लगा तो यार लाइक कर देना और notification को दबाना मत भूलना so that आपको पता चल जाए कि मेरे नेक्स वीडियो कब आ रही है and most important इस code को याद रखना यह code आपको 10% का instant discount दिला सकता है चेक है दोस्त thank you very much thank you thank you thank you